तो लाश्ट वी सूर्ड में हमने देखा था कि मास्टर जाओ ने जिनूर रिलंग के लगवक सारे अश्ट्रोक सेक्ट के मास्टर को अपनी दरफ कर लिया था और बस मास्टर जियांग को छोड़के जिनूर रिलंग के जितने फी किलैन रो सेक्ट मास्टर हैं उन्होंने मास से जियांग सावचन से कहा रहे होते हैं कि यंग मैं तुमें टेंसन लेने की कोई भी जरुवत नहीं है क्योंकि जियांग फेमली पूरी तरह से तुम्हारे सपोर्ट में है जिस पर सावचन कहता कि आपकी इस हेल्प के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आप सावचन कहता कि ठीके उन्हें आने दो और फिर मैंने जैसा तुम्हें बताया है बिल्कुल वैसे याग एक करते जाओ जिस पर दिंग सिंगलिंग भी यह सीनियर कहता है और आप सावचन हस्ते हुए कहता है कि मास्टर जाओ मैं यह देखने के लिए बहुत ज़्यादा उत जिन्हों रिलंग के सावचन और बुलू कलाट सेट को जड़ से खतम कर देंगे और आप सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि इस बात का पता सावचन और बाकी लोगों को भी चल जाता है और आप लाजाओ कहता है कि मेरे ख्याल से बेटे की मौत ने मास्टर जाओ को ए या फिर नहीं लेकिन तभी बाहर की तरब से आवाज आती है कि कहीं आप लोग हमें तो नहीं भूल गए और अब हम देखते हैं कि लिंग फैंग हैंग और वेंग क्यों वहाँ पर आते वे सब को गुड मॉर्निंग कहते हैं और अब ये देखने के बाद मास्टर जांग कहते हैं कि भले ये तुम लोग भी हमारे साथ हो लेकिन अगर वो लोग समुंदर हैं तो हम सब अभी भी उन लोगों के सामने बस एक बूंद हैं जिस पर बाहर की दरब से फिर से आवा जाती है कि आप लोगों ने हमारी गिंती क या फिर नहीं और अब हम देखते हैं कि लॉंग फीजिया और चुंफेंग पालर के मास्टर भी वहाँ पर आ जाते हैं और अब लॉंग सेक्ट और चुंफेंग पालर के मास्टर को यहाँ पर देखने के बाद मास्टर जांग की उमीदे फिर से बढ़ने लगती है और फि तब हम लोग बेटल गरांड में पहुंच जाएंगे तो आप सब को आटोमेटिकी सिग्रेट के बारे में पता चल जाएगा पहले माउंटेंड में फाइट करेंगे और उसे लेटर में हाइलाट करते वे ये लिखना कि ये फाइट बस जिन्दिगी और मौत की फाइट होगी और अब ये सुनने क बाद लाव जाव भी ये स माश्टर कहता है और अब सावचेन बाकी लोगों से कहता है कि आप सभी अब सावचेन बाकी से कहता है कि आप तुम अपने बारे में एक्स्प्लेंड करना सुरू करोगे क्योंकि अब तो मैंने टूर्णामेंट को भी जीत लिया है और अब इतना क्या कर सावचेन बातों को इगनूर करते वे जम इन पे सुनने के एक्टिंग करने लगता है और फिर बलेकी सावचेन के सामने बहुत ज़्यादा क्यूट और इमोशनल बनने की एक्टिंग करने लगता है जिसे देखकर सावचेन बहुत ज़्यादा गुस्से में बलेकी से कहता है कि पता नहीं क्यों आज मुझे हॉट डॉग खाने का मन कर रहा है और अब बलेकी रोते और अपने चाहने वालों को प्रोटेक्ट कर पाऊगे उस दिन मैं सारी चीजों को तुम्हें बहुत ही अच्छे से समझा दूँगा और अब बलेकी की बातों को सुनने बाद सावचेन बहुत ही प्यार से बलेकी को उठाता है और फिर बलेकी से कहता है कि अगर तुम जब बता सकते हो कि अभी तुम्हारी करेंट लेवल क्या है जिस पर बलेकी हसते हुए कि मेरी अभी करेंट पावर इतनी जादा है कि अभी एक फर्स्ट लेवल का सेलेश्टल किंग भी मेरे सामने घुटनी टेकेगा और अब बलेकी को रिलाइज होता है कि सावचेन धीरे बलाई को चमकाते हुए कहता है कि उस दिन उस माउंटेन पे जो भी आएगा उसे बस मौत मिलेगी और आप इतना सुनते हैं सावचेन बहुत ही जोर जोर से हसने लगता है और अब सावचेन हसते हुए कि फाइनली अब हम जिनुर लम पे अधिकार करने वाले हैं जिस पर बलाई की फुल जोर्स में कहता है कि कह दो उन जोपड़ी वालों को कि अब पूरे जिनुर रिलम में हमारा ही कहर धाने वाला है और आप यह कहने के बाद बलाई की बहुत ही फणी तरीके से कहता है कि कि आप तु मुझे नीचे उतारोगे और आप सीन चेंज होता है और हम बलो कलाउट सेट को देखते हैं जहाँ पर दिंग सिंगलिंग अपने सारे डिसाइपल्स को आने वाले खत्रों के बारे में बता रहे होते हैं और फिर दिंग सिंगलिंग सारे डिसाइपल्स का होसला बढ़ाते हुए उन सब को होने वाले बैटल के लिए मोटिवेट कर र से ज़्यां चान चांट नो सबसक्स हो मास्टर जा वा लोग अपनी सेना को और आब उनमें से एक master अपनी सेना को order देता है कि सारे blue cloud चेक के लोगों को मार दो और आब इतना सुन्दे दिंग सिंगलिंग भी अपने disciples को order देता है कि एक साथ सभी मिलके formation को create करना सुरू कर दो और आप इतना सुनते हैं सारे disciples भी एक साथ मिलके formation को create करना सुरू कर देते हैं और आप उस formation के create होते ही वो सारे लोगों सी formation में fans जाते हैं और आप वो दोनों master अपनी power की मदद से उस formation को तोड़ने की कोसिस करने लगते हैं लेकिन उनकी power से उस formation को एक खरोच भी नहीं आता है और आप ये देखकर ding singling हसते हुए क्याता है कि ये मेरे senior का formation है और इतने असानी से तो तुम इसे नहीं तोर पाऊगे और आप ये सुनने बाद वो दोनों master बहुत ही ज़्यादा चौकते हुए कहते हैं कि क्या तुम स्काइलोड की बात कर रहे हो और फिर वो master कहता कि भले ये स्काइलोड का formation क्यों ना हो ये formation हमें नहीं रोक सकता और आप इतना कहते हैं सारे elders और master मिलके उस formation के उबर attack करना सुरू कर देते हैं और आप काफी दिर मेनत करने के बाद भी हम देखते हैं कि वो लोग उस formation को नहीं तोड़ पाते हैं और पस गुस्से से दिंग सिंगलिंग को देख रहे होते हैं और अब दिंग सिंगलिंग हसते वे उन लोगों की condition को देख के कहता है कि मेरे senior ने कहा है इस formation को एक इंग रिलम के कल्टिवेटर को भी तोड़ने के लिए कम से कम एक दिन का समय चाहिए और बले ही तुम सारे हजारों की संख्या में क्यों ना हो लेकिन तुम लोगों को इस formation को तोड़ने में कम से कम आदे मुहिने का समय लग जाएगा और अब देंग सेंग लिंग उन दोनों master को छिडाते हुए कहता है कि तुम दोनों elders इतने ज़्यादा powerful हो फिर भी इतने चुपचाप क्यों खड़े हो जल्दी से इस formation को तोड़ दोर आके हमें मार दो और आप देंग सेंग लिंग की बातों को सुनके वो elders पस खड़े खड़े गुशा किये जा रहे थे और आप देंग सेंग लिंग हसते भी कहता है कि तुम लोगों को जितना भी time चाहिए हम लोग उतना time देने को तयार है तुम सारे लोग आराम से मिलके इस formation को तोड़ने की कोसिस करो और फिर देंग सेंग लिंग अपने disciples को रेष्ट करने के लिए कहता है और आप वो दोनों elder काफी जटा गुसे में कहरा होता है कि क्या हमारे पास कोई भी ऐसा नहीं है जो कि इस formation को तोड़ पाए तभी उनके पीछे से के elder निकलता है और फिर वो कहता है कि मैं इस formation को तोड़ सकता हूँ लेकिन मुझे इसके लिए कम से कम साथ दिनों के आवे सकता होगी जिस पर दोनों elder भी सहमत होते हुए कि ठीक है हमने आपको साथ दिनों का समय दिया है और आप scene change होता है और हम iron blood sack में real तैचुन को देखते हैं जो कि सोच रहा होता है कि आखिर कार में करू तो करू क्या और तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर एक knocker तैचुन के लिए खाना लेके आता है और फिर वो knocker तैचुन से कहता है कि यंग master आपके खाने का वक्त हो चुका है और फिर वो knocker खाने को table पे रखते हुए कहता है जो कि खुद सावचेन होता है और फिर तैचुन जैसे इस सावचेन को देखता है वो बहुत ही हरानी से फूचता है कि आखिर कर तु मंदर आए कैसे जिस पर सावचेन कहता है ये तो बस एक simple illusion trick था और अब तैचुन सावचेन से कहता है कि तुमने अकेले iron blood set आनी की हिमत कैसे की जिस पर सावचेन कहता है कि मेरे पास फालतू बातों के लिए time नहीं है और फिर सावचेन कहता है कि क्या तुमें अभी current situation के बारे में पता है जिस पर तैचुन कहता है कि हाँ मैंने सुना है कि मास्टर जाओ ने जिनुरिलम के सारे मास्टर वर एल्डर के साथ मिलके तुम्हें और ब्लू कलाट सेट हो खत्म करने की परती गया ली है और मेरे क्याल से तुम सच में एक बहुती बड़ी मुसीबत में फस चुके हो जिस पर सावचेन कहता है कि तैचुन मेरे पास एक प्लैन है और चुकि तुमने मुझसे पहले help मांगी थी इसलिए मैं तुम्हारे पास आया हूँ और अब ये सुनने बात तैचुन कहता है कि तुम तो अभी खुद बहुती बड़ी मुसीबत में फस चुके हो तो अब बहला तुम मेरी help किस तरह करोगे जिस पर सावचेन कहता है कि मैं चाहता हूँ कि iron blood सेट मुझे जॉइन करे और फिर इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खात्म होता है